राम जिसके इंकम एक लाख पचास अजार है भाई आपका मैं क्लियर बताओं जो बच्चे ऑफ-लाइन में बैठे हैं वो चुप-चाप सरिफ सुने इसको तो सही रहेगा मैंने वैसे आज याद करने के लिए टेस्ट के लिए भी बोला था यह देखे राम जो है पांच लाख रुपे का है सरी डेड़ लाख रुपे की इंकम है इसका टेक्स लाइबिलिटी कैसे निकालेंगे अब राम तो सबसे पहली बात SSC ही नहीं है सर क्यों नहीं है SSC क्योंकि इसकी इंकम टेक्स लाइबिलिटी के बराबर ही नहीं है तो इसका टेक्सेबल इंकम हमें नहीं निकालना पहली बात कई बार कोश्चन में आपको लगे कि किसी की इंकम दो लाइबिलिटी निकालो तो आपको वहाँ देना पड़ेगा इस नोट लाइबल टू पे टेक्स यह लाइबल ही नहीं है ठीक है एक्जामपल लेता जा रहा हूं एक वन एक्जामपल नमबर टू मान लेते हैं राम की इंकम चार लाक रुपए है सर इसकी तो निकलेगी कैसे निकालेंगे वो भी देखिए अपटू अपटू 250 जीरो इसके बाद नेक्स्ट अगर नेक्स्ट देखा जाए ना तो नेक्स्ट 250 होता है लेकिन 250 लाइक है ही नहीं तो नेक्स्ट 150 बचेगा समझना बात को काफी बच्चे कोश्चन पूछ सकते हैं समझ में आए डेड़ लाग कैसे बचा डाई लाग का हिसाब हो गया अब चार लाग की इंकम थी डाई का हिसाब बच गया तो डेड़ लाग बचा डेड़ लाग का कितने परसेंट होता है पांच तो पांच परसेंट इसका निकालेंगे तो 7500 तोटल टेक्स कितना हुआ इसका हाला कि इसे टोटल टेक्स देना चाहिए सेवेंटी फाइवंड्रेड लेकिन मैंने बताया लोगों ने मुद्दा बनाया तो गौवर्मेंट ने बोला पांच लाग तक माइनस तो गौवर्मेंट ने क्या करा इसके बाद लेस कर दिया यहां से लेस रिबेट यह आपने याद रखना है रिबेट रिबेट कितना है हमारा 87 A यहां पर capital A और small A का भी बहुत अपने आपमें इन्पोर्टेंट्स है बोला गया कि आपको 87 A में गौवर्मेंट ने जब लौ बनाया तो क्या बोला कि 87 A में आपको रिबेट maximum दिया जाएगा 12,500 रुपए तक यानि आपका tax liability कुछ भी बनता हो अगर आपकी income 5,000,000 रुपए या उसके अंदर है तो 12,500 तक आपको discount दिया जाएगा यानि रिबेट दिया जाएगा छूट दिया जाएगा तो यहां पर देखा जाए तो 75,000 चेक क्या करें सर सर income 4,000,000 है law क्या कहता है मैं लिख रहा हूँ 87 A क्या कहता है 87 कहता है if income does not exceed रुपीज 5,000,000 then rebate then rebate बोल दिया वैसे deduction तो नहीं बोला rebate allowed up to 12,500 सर सेक्षन ने इतनी बाते बोली हुई है कहता है कि अगर आपकी income exceed नहीं कर रही है 5,000,000 से तो आपको 12,500 तक का tax liability में छूट दिया जाएगा अब इसकी income कितनी है सर exceed नहीं कर रहा है तो यह rebate के लिए eligible है या नहीं है कितने रुपे तक 12,500 रुपे तक लेकिन इसकी income tax liability बन रही है ultimately ठीक है चलिए case number 3 मान लिजे राम की income 5,000,000 रुपे है कितने income बता ही मैंने राम की 5,000,000 तो क्या होगा यहाँ पे सर सर यहाँ पे होगा up to 250 कितने होंगे 0 जिसे मैं nil लिख रहा हूँ next अब हाई धाई लाग कट गए तो 5 में से धाई तो धाई तो बच रहा है ना तो next 250 कितने रुपे 12,000 5% मैं लगा देता हूँ 5% नहीं तो पूछेंगे direct पता नहीं कहां से amount आ रहा है at the rate 5% के हिसाब से 12,000 और तो इसके income नहीं पांच लाग बराबर कर दिया हमने इसका अब आगे हमारा 12,500 क्या इसकी income 5,000,000 से exceed है या नहीं है नहीं है तो क्या यह rebate के लिए eligible है बिल्कुल सर अब less कर देंगे 87A rebate maximum कितना जा सकता है 12,500 इसकी taxable income क्या हो गई 0 चलिए सर समझ में आ रहा है यहां तक अब ले लेते हैं Mr. X जिसकी income है Mr. X की income 6,000,000 रुपे मैं income बता रहा हूँ income पे liability इसके अंदर deduction वगएरा की कोई चर्चा नहीं है सब कुछ करके मैं दे रहा हूँ सिर्फ आपको tax liability निकालना सिखा रहा हूँ यहां पे इसकी income कितनी है 6,000,000 सर निकालते हैं क्या कहता है law up to 250 क्या रहेगा हमारा nil next 250 what at the rate at the rate 5% जो की निकल के आता है कितने रुपे हैं 12,500 क्या बचा है कुछ और एक लाख रुपे बचा है क्योंकि पांच का हिसाब किताब हो गया एक बचा next 1,000,000 क्या slab rate आ जाएगा सीधा 20% यानी 20,000 कितने आगे 32,000 87A क्या कहता है तेरी इंकम अगर पांच लाख रुपे तक है तब तु मुझे अपलाई कर सकता है अदर्वाइस तेरी हिम्मत नहीं के मुझे अपलाई करे कौन कहता है 87A अब इसकी इंकम कितनी है क्या 87A अपलाई हो सकता है नहीं हो सकता अब सीधा लगेगा यहाँ पे क्या प्लस 4% जिसे मैं CES बोल देता हूँ Health Education CES होता है वैसे मैंने CES लिख दिया शौट फॉर्म में सर्फ 4% किसका 32,500 होगा 4% तेरा सो रुपए टेक्स लाइबलिटी 33,800 ठीक है मैं भी काफे सार एक्जामपल लूँ आ जितने माइन में डाउट चल रहेंगा थौट चल रहेंगा सब चीज आपका क्लियर हो जाएगा यहाँ तक कोई दिक्कत समझ में आ रहा है और एक्जामपल ले चल लिए Mr. X income 5,5,000 Mr. X की income कितनी रखी मैंने 5,5,000 Up to 250 क्या income होगा Nil Next Next 250 क्या income होगा At the rate 5% जो की आजाता है हमारा 12,500 Next कुछ बच रहें क्या 5,000 बच रहे At the rate 20% 1,000 Total आ गया 87A लगेगा या नहीं लगेगा कमेंट में भी बताइए आप भी बताइए मुझे क्या 87A लगेगा या नहीं लगेगा क्योंकि 87A क्या कहता है अगर income रही 5,000,000 रुपे तक अगर 5,000,000 एक रुपे भी हो गया ना 87A नहीं लग सकता है यहां पे जो बच्चे लाईव हैं वो भी जवाब दे जवाब आ गया नो इसका मतलब सर देख रहे हैं 4% क्या लग जाएगा CES यह सही से लिखते थे हैं CES यानि आप एक चीज मैं यह सिर्फ इसलिए करके दिखा रहा हूँ निकाल तो आप भी लेते यानि सर पांच हजार रुपे अगर इंकम हमारी कम होती देख रहे हो कितना यह देखो लौ थोड़ा समझ में नहीं है पांच हजार रुपे इंकम जादा क्या कमा लिए तुमने तो 14,000 रुपे मेरे से वसूल लिए पहले क्या था पांच लाग के इंकम पे कितना था बस पांच कितने रुपे जादा कमाए पांच हजार गौवर्मेंट ने कितने वसूल लिए 14,040 रुपे यानि हर वेक्ति आज के टाइम पे चाहता यार मेरी इंकम ना पांच लाग तक रुख जाए उसके लिए वो अलग-अलग क्या करता है टेक्स के प्लैनिंग करता है हम टेक्स चोरी कभी वर्ड यूज नहीं करेंगे टेक्स प्लैनिंग वर्ड यूज करेंगे कि इसदर इंवेस्मेंट किया जाए ये किया जाए तो ये चीज है 87 ये आपको लगाना आ गया होगा चलिए एक कोश्चन मैं आपको दूँ एक आठ लाग वाला तो किया था एक कोश्चन मैं आपको और करके दिखा देता हूँ Mr. X income 30 लाग एक कोश्चन मैं आपके सामने करना जा रहा हूँ फटा फट से आप भी इसके बाद दूसरा कोश्चन दूँगा आपने करना है Mr. X का income कितना है 30 लाग अप टू 250 निल आगे क्या आएगा next next 250 5% क्या आएगा 12,500 इसके बाद next कितने 30 लाग की है अभी 5 का हिसाब हुआ है तो next 5 लाग at the rate 20% यानी 1 लाग इसके बाद balance कितने बच गया सर अभी कितने का हिसाब हो गया 10 का था income कितना बचे कितने 20 लाग पे कितने परसेंट अब देखो आपको पता लगेगा कि tax क्या हो गया हमारा 6 लाग 12,500 अब इसके बाद भी सरकार को chain नहीं आया ओके 7 लाग रुपए 7 लाग at the rate 4% says तो 7 लाग 12,500 पे 4% says 28,500 रुपए इतने में तो अपने बच्चे को पढ़ा ले गाई है 7,4,1 देखो अगर 30 लाग की इंकम आपकी हो रही है ना तो 30 लाग के इंकम पे खुश होनी की जुरत नहीं है आपके इंकम सिर्फ और सिर्फ साड़े 22 लाग रुपए ही मनी जाएगे क्योंकि ये तो सरकार को ही देना है यानि आपकी 5 लाग रुपए तक इंकम है ना तो आपको इशू नहीं है जैसे ही 5 लाग से जादा बढ़ता है ना तो गवर्मेंट आपके उपर बहुत तेजी से आपसे कलेक्शन की तरफ बढ़ जाता है अगर इसकी इंकम होती ना 50 लाग रुपए 50 लाग रुपए तो गवर्मेंट बोलती इतना ज़्यादा कमा रहे हो 50 लाग पर गवर्मेंट को दे रहे हैं फिर भी बोलती 10 परसेंट और लाओ जहां पर लग जाता है सरचार्ज अगर किसी की इंकम 50 लाग से लेके 1 करोड रुपए के बीच में होता है तो वहां लग जाता है सरचार्ज हमारे कोश्चन के लिए irrelevant है बस मैं बता रहा हूँ आपको ठीक है ना अगर 1 करोड से 2 करोड होती है तो गवर्मेंट बोलता है और 15 परसेंट जोड के लाओ ठीक है ना 2 करोड से 5 करोड होता है तो गवर्मेंट कहती है अब और थोड़ा से बढ़ा के दो यानि गवर्मेंट का परपस पता है क्या है कि आपके पास ज़्यादा पैसे ना छोड़ा जाए गवर्मेंट के यूज में आ जाए अब ये बिचारा कितनी मेहनत करके 30,000,000 रुपे कमाएगा पूरे साल में और इसने जो भी कमाया कितने रुपे टेक्स देना होगा 7,000,000 रुपे टेक्स देना होगा अब फिर ये परसन आपके पास आएगा और बोलेगा थोड़ी मेरी इंकम कम कर दो और कुछ ऐसी मेरे ये टेक्स प्लैनिंग कर दो जिससे कि हमारा टेक्स लाइबिलिटी कम हो जाए मैं क्या करूँगा मान लो मैंने बहुत जगह उससे इंवेस्मेंट करवाया एफडी कर दो अपने पैरेंट्स के मेडिकल पर डाल दो किसी हैंडिकेप की मदद कर दो चैरिटी में डाल दो इ क्या आएगा देखो मैंने टेक्स प्लैनिंग कर रहा हूं उसका पच्छिस लाक रुपे की इंकम पर क्या आएगा अब टू मैं चीजे बता रहा हूं जो आगे रियल लाइफ में काम आएगी आपकी नेक्स्ट अब डारेक्ट लिखूंगा मैं कितने आएंगे नेक्स्ट अब कितने बच गए पंद्रा लाक कितना होगा साड़े चार लाक कितने टेक्स होगे बता ना साड़े चार साड़े पांच पांच लाक हमने थोड़ा सा दिमाग लगाया सेस को छोड़ देते हैं सेस तो बच्चा सा लग रहा होगा कुछ है नहीं में तो इस पर परसंटेज पे थोड़ा सा मैंने इसको गाइडेंस किया तो वह साथ लाक बारा हजार से उसकी टेक्स लाइबलिटी कितनी बन गई पांच लाक बासट हजार पांसु तो टोटल अगर टोटएलेटी में देखो तो लगबड़ लगभग देड़लाक का फाइदा हो गया लेकिन अगर आपको टेक्स की नॉलिज नहीं है तो आप चुप चाप जाके इस पर टेक्स दोगे अगर आपको टेक्स की नॉलिज है तो आप टेक्स इस पर जाके दोगे अपनी प्लैनिंग करके इसलिए सभी वेक्ति को डॉक्टर को इंजीनियर को आई टी में जितने काम है उनकी सेलरी बीस बीस पच्चिस पच्चिस तीस दिस लाग रुपए वो हम जैसे कॉमर्स के स्टूडेंट को हम जैसे कॉमर्स के जो पढ़ाई करके उसको एक प्लैनिंग बनाके हमने बोला हमारी फीस बीस अजार रुपए है बीस अजार रुपए दीजिएगा तो आपका हम टेक्स बचा देंगा प्लैनिंग करके तो बताओ सामने वाला व्यक्ति बीस अजार मुझे देना अच्छा समझेगा या सरकार को साथ लाग बाराजार पांसो टेक्स देना पसंद करेगा बीस अजार हमारी जो यह नॉलेज है यह हमने बस थोड़ा सा दिमाग लगाया वहां इंप्लीमेंट किया उसके कितने रुपए बचा दिया हमने डेड़ लाग रुपए जिसका हमें रेमुनेरेशन कितना मिल गया 20,000 रुपए तो ऐसे बड़े सारे क्लाइंट होते हैं इंकम टेक्स की मैं बात करा रहा हूं यह क्या सब्जेक्ट है ऐसे बहुत सारे लोग मिलेंगे डॉक्टर को पता नहीं है उसे इंजेक्शन देना आता है इंजिनियर को पता नहीं है उसे मकान बनाना आ रहा है कार ब 20,000 रुपए that is consultancy fees आपने इसको टेक्स चोरी करना नहीं सिखा है टेक्स का क्या बता दिया planning बता दिया तो टेक्स planning समझाने की आपको फीस मिलती है ठीक है तो मैंने यहां पर दिया है कुछ questions आपको दूमे करने के लिए चलिए यह पहले note करेंगे पहले यहां तक समझ में आ गया या और भी example लो समझ में आ गया यह किसकी income सीख रहे है इंडिवीजुल की इंडिवीजुल की में भी normal income इंडिवीजुल में भी बड़े सारे category है वो भी tax rate देखेंगे हाँ जी 4% of fix है सर चार्ज सलेवस में गीवन है लेकिन एक्जाम में ऐसा कोई income आएगा ही नहीं जो 50 लाक रुपे से उपर हो मैं rate लिखवाऊंगा मैं कुछ चीज़ा भी बता दूँ देखो सर नियूरिज्म नहीं बताया नहीं बताया क्योंकि मैं अभी बताऊंगा तो confusion लेकिन क्या आप कभी नहीं बताऊंगे ऐसा नहीं है मैं बताऊगा जरूब सर चार्ज नहीं क्लिएरटी में अभी नहीं बताएप सर्चार्ज पर और टेक्स रेट पे क्यों टेंशन लोगे आगे बताऊंगा मैं जब आप थोड़ा सा बिल्ल्डप हो जाएगा थोड़ा क्योंकि नियू सब्जेक्ट है थोड़ा सा माइन डेवलफ होगा ना तो मैं बीच-बीच में वो चीज़े बताता जाओंगा सर्चाज भी बताओंगा नियू रिजिम भी बताओंगा साथ के साथ अब बताता जाओंगा कुछ भी चीज एक्जाम से पहले आपका जो बुक है ग्रीस आओंगा उसका एक एक पेज आपको पता होगा कि कहां पर क्या सेक्षन है कुछ भी नहीं छोड़ा होगा हां जो इंपॉर्टेंट नहीं होगा डेफिनेटली मैं आपको बता दूँगा कि यह इंपॉर्टेंट नहीं है फिर भी एक्जाम में समझा दूँगा पढ़ के चले जाना ठेक है न क्यूंकि मैं बताओं तो मैं काफी टाइम से टेक्स की बुक तो लिखी रहा हूं आप देखोगे टेनियर वगरा भी मार्किट में आएगा तो उसमें भी वीडियो वगर में चल रहा हूं या अधर उन्युवर्सिटी या वह भी अप्लाई कर सकते हैं इसको सिये का हमारा एक साल पीछे चलता है डेली उन्युवर्सिटी तो कोई बच्चा सोचे के हम इस टेक्स को पढ़के हम सिये का पेपर देंगे तो बहुत सारे प्रोविजन होंगे जो मु कर दो